Welcome to my channel medicine detail में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं contraceptive injection pari के बारे में, जिसका कंपोजिशन है मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन injection. दोस्तों, इस इंजेक्शन को प्रेगनेंसी रोकने के लिए तीन महीने में एक बार लगाया जाता है। हो सकता है दोस्तों आप में से कई दोस्त इस मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन injection को इस नाम से नहीं जानते हो। आप जिस नाम से जानते हो वह है उसका ब्रांड नेम है, उसके बारे में हम जान लेते हैं कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम। वह है डिपोप्रोवा और pari injection. जी हाँ दोस्तों, डिपो प्रोवेरा और परी इसी का ब्रांड नेम है, जिन दोनों को आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इन दोनों का कंपोजिशन मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन है। इस इंजेक्शन के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस इंजेक्शन को किस तरह से लगाना चाहिए और इंजेक्शन को कब लगाया जाता है, और जब इस इंजेक्शन को लगाया जाता है तो लगाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट हैं जिससे इसे महिलाएं इस इंजेक्शन को लगवाने से डरती हैं, वह आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले और वीडियो को लाइक कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस इंजेक्शन के यूज़ के बारे में। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, यह एक contraceptive injection है जो प्रेगनेंसी रोकने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यदि किसी महिलाओं को दो बच्चों के बीच में प्रॉपर गैप रखना हो या किसी अन्य कारण से प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती तो वह यह इंजेक्शन लगा के प्रेगनेंसी को रोका जा सकता है। अगर यदि किसी महिला को गर्भाशय में किसी प्रकार की बीमारी हो और डॉक्टर ने उसे सीमित समय के लिए प्रेग्नेंट ना होने की सलाह दी हो तो उस समय भी प्रेग्नेंट ना होने के लिए यह इंजेक्शन लगाया जाता है। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस इंजेक्शन को कब लगाया जाता है और इस इंजेक्शन को किस तरह लगाया जाता है। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन को I am यानी इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। इस इंजेक्शन को कूल्हे पर या अपर आर्म बाजू पर लगाया जाता है और यह इंजेक्शन जब लगाया जाता है जब महिला प्रेग्नेंट नहीं होनी चाहिए, इसलिए इस इंजेक्शन को लगाने का जो समय है वह पीरियड के शुरू होने के पाँचवें दिन है।
तो दोस्तों, मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एक सौ पचास एम जी पर वन एम एल के साथ आता है और जब यह इंजेक्शन लगाया जाता है तो आने वाले तीन महीनों तक महिला प्रेग्नेंट नहीं होनी। और यह जो टाइम है, कुछ महिलाओं में पाँच से सात दिन कम या पाँच से सात दिन ज़्यादा भी हो सकता है। और pari injection हमेशा हॉस्पिटल और क्लिनिक में डॉक्टर की सलाह तथा डॉक्टर की देखरेख में लगाना चाहिए। साथ ही अगर किसी महिला की डिलीवरी हुई हो तो बच्चे के जन्म के छः या सात हफ्ते बाद ही यह इंजेक्शन को लगवाना चाहिए। और इसके लगाने के बाद डॉक्टर सलाह देते हैं अच्छी डाइट लेने की, दूध, दही और ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन डी थ्री और कैल्शियम लेने की सलाह देते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस इंजेक्शन को लगवाने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है और क्या क्या सावधानियाँ रखनी है। तो दोस्तों, अगर किसी महिला में पहले कभी भी इस इंजेक्शन को लगवाया हो और इस इंजेक्शन से उसको एलर्जी रही हो तो उस महिला को यह इंजेक्शन नहीं लगवाना है। साथ ही महिला या उसके परिवार में किसी भी महिला को ब्रेस्ट कैंसर या फिर डायबिटीज़ की शिकायत यानी शुगर की शिकायत हो तो, या साथ ही में निप्पल से ब्लीडिंग हो रही हो और तो उसे नहीं लगवाना है। और साथ ही वह प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हो, साथ ही वह महिला बच्चे को दूध पिलाती हो और उसके बच्चे की उम्र छः हफ्तों से कम है तो इन सभी महिलाओं को यह इंजेक्शन नहीं लगवाना चाहिए। तो दोस्तों, साथ ही अगर आपने यह इंजेक्शन लगवा लिया है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। दोस्तों, जैसे कि आपको अगर किसी भी प्रकार की सर्जरी करानी हो यानी ऑपरेशन कराना हो तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर बताना है कि हमने pari injection लगवाया हुआ है। साथ ही दोस्तों, जब आपको यह इंजेक्शन लग जाता है तो आपको आने वाले नेक्स्ट पीरियड की डेट कुछ आगे या पीछे हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको बाद में बच्चों का प्लान करना है तो इस इंजेक्शन के लगने के छः महीने बाद करना है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, इसके बहुत ही कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। इसमें महिला को पीरियड का टाइम डिस्टर्ब हो सकता है, पीरियड इरेगुलर हो सकते हैं, महिलाओं को वेजिनल डिस्चार्ज हो सकता है और महिला में कमज़ोरी आ सकती है और चेहरे पर कील या मुहासे हो सकते हैं। महिला को ब्रेस्ट में यानी उसके स्तनों में खिंचाव रहता है और सूजन आ सकती है और दर्द हो सकता है, जोड़ों में दर्द हो सकता है। ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। यदि आपको ऐसी कोई दिक्कत लगे या इसके अलावा और दिक्कत लगे तो तुरंत आप अपने डॉक्टर से मिले। तो दोस्तों, अब लास्ट में हम जान लेते हैं वह कौन सा साइड इफ़ेक्ट है जिससे महिला इसे लगवाने से डरती है और उसी कारण से डॉक्टर भी इसको कम एडवाइस करते हैं लगवाने के लिए। वह साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों, यह इंजेक्शन महिलाओं की हड्डियों को कमज़ोर करता है और यह हड्डियों को गलाता है, जिससे महिलाओं को हड्डियों में ज़्यादा दर्द रहता है, तेज़ दर्द रहता है।
और इन्हीं समस्याओं को कम करने के लिए डॉक्टर दूध, दही, अच्छी डाइट और विटामिन डी थ्री और कैल्शियम लेने की सलाह देते हैं। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन को लगवाने से पहले डॉक्टर से मिले। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल मेडिसिन डिटेल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले।